सीआरपीएफ की कोबरा बटालियन और पुलिस ने मिलकर 16 आदिवासियों को तलवारों से काट दिया था। और 13 साल के बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आप लोग पुलिस पर झूठा इल्जाम लगा रहे हैं, और सुप्रीम कोर्ट ने इंसाफ मांगने के जुर्म में मेरे ऊपर 5 लाख का जुर्माना लगा दिया है। ये जो हमला हुआ था सीआरपीएफ का गोमपाड़ गांव में, इसमें एक बच्चा था, 1.5 साल का था, उसकी 3 उंगलियां काट दी थी और उसकी मां के सिर में चाकू मार दिया, उसकी मां मर गई। उसकी 8 साल की मौसी को काट दिया, नाना नानी को काट दिया, 70 साल की एक बूढ़ी महिला थी उसके वक्ष काट दिए, 80 साल के बुजुर्ग थे उनका पेट फाड़ दिया। ऐसे 16 लोगों को तलवारों से काट दिया था। आप आदिवासियों के गांव जला रहे हैं, उनकी बेटियों से सुरक्षा बल बलात्कार कर रहे हैं, उनके आप बच्चों को काट दे रहे हैं, उनके बुजुर्गों को काट दे रहे हैं, और वो अगर सुप्रीम कोर्ट आते हैं तो आप इंसाफ नहीं देते। आखिर हमने आदिवासियों के लिए क्या रास्ता छोड़ा है? वो कहां जाएं, वो कहां इंसाफ मांगे? ये सुप्रीम कोर्ट इस देश की जनता के लिए बना है, ये भ्रष्ट और लालची जजों के लिए नहीं बना है। मेरे साथ आज छत्तीसगढ़ के सुकमा जिले के गोमपाड़, सिंगारम और दूसरे गांव से कुछ साथी आए हुए हैं। मैं और मेरी पत्नी 1992 में दिल्ली छोड़कर छत्तीसगढ़ चले गए थे और हमने वहां आदिवासियों की सेवा का काम शुरू किया था उनके साथ रहकर। 2005 में सरकार ने बड़ी कंपनियों को जमीनें देने के लिए आदिवासियों के 650 गांव जला दिए थे। सरकारी सुरक्षा बलों ने, जो नीम फौजी बल हैं, अर्धसैनिक बल, सीआरपीएफ, और सरकार ने छत्तीसगढ़ में 5000 गुंडों को राइफलें दी और उनसे कहा कि आप लोग स्पेशल पुलिस ऑफिसर हो, और उनको काम दिया गांव में आग लगाकर गांव खाली कराने का। तो इन लोगों ने 650 गांव जलाए, हजारों आदिवासियों को कत्ल किया, हजारों महिलाओं के साथ बलात्कार किया और ये सिलसिला चलता रहा। फिर सुप्रीम कोर्ट ने इस पर रोक लगाई, इसको गैर संवैधानिक कहा 2011 में। उसके बाद ऑपरेशन ग्रीन हंट के नाम से ये सब चलता रहा।
उसी दौरान वहां एक गांव है, उसका नाम है गोमपाड़, गच्चनपल्ली, सिंगनमड़गू। ये 3 गांव में सीआरपीएफ की कोबरा बटालियन और पुलिस ने मिलकर 16 आदिवासियों को तलवारों से काट दिया था और 13 साल तक वो मुकदमा चला और 13 साल के बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आप लोग पुलिस पर झूठा इल्जाम लगा रहे हैं। और मैं याचिका नंबर 1 हूं उस मुकदमे में, 12 और आवेदक हैं जो मेरे साथ बैठे हैं। और सुप्रीम कोर्ट ने इंसाफ मांगने के जुर्म में मेरे ऊपर 5 लाख का जुर्माना लगा दिया है और कहा है कि 4 हफ्ते में जुर्माना भरो, अगर जुर्माना नहीं भरते हैं तो संपत्ति, घर, मकान कुर्क हो जाएगा। अब मेरे पास ना मकान है ना जमीन है। हमने तो जब समाज सेवा शुरू करी थी, हमने तभी कहा कि प्राइवेट प्रॉपर्टी का नियम ही गलत है, जमीन तो समाज की है। तो हम दोनों ने यह तय किया था, मैं और मेरी पत्नी ने, कि हम अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं रखेंगे। तो हमारी कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं है, हम तो अभी भी किराए के मकान में रहते हैं। तो मैंने कहा सुप्रीम कोर्ट से, मैंने कहा भाई मेरे पास तो प्रॉपर्टी नहीं है, तो ये शरीर है मेरा, दूसरा रास्ता यही है कि मुझे जेल में डाल दो। तो 4 हफ्ते 11 अगस्त को पूरे होंगे, आज क्या 2 तारीख है, 3 तारीख है, तो 1 हफ्ते बाद मुझे जेल में डाल दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट इसलिए जेल में डालेगा कि तुमने इंसाफ क्यों मांगा। सुप्रीम कोर्ट कहता है आप झूठ बोलते हैं। ये जो हमला हुआ था सीआरपीएफ का गोमपाड़ गांव में, इसमें एक बच्चा था, 1.5 साल का था, उसकी 3 उंगलियां काट दी थी पुलिस ने और उसकी मां के सिर में चाकू मार दिया, उसकी मां मर गई। उसकी 8 साल की मौसी को काट दिया, नाना नानी को काट दिया, 70 साल की एक बूढ़ी महिला थी उसके वक्ष काट दिए, 80 साल के बुजुर्ग थे उनका पेट फाड़ दिया। ऐसे 16 लोगों को तलवारों से काट दिया था और सुप्रीम कोर्ट कह रहा है आप लोग झूठ बोल रहे हैं। वो जो बच्चा 1.5 साल का था, आज वो 13-14 साल का हो गया है, वो आज यहां मौजूद है आपकी इस मीटिंग में, वो हमारे बीच बैठा है। तो हाँ, इसका हाथ पुलिस ने काटा था और सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि हम झूठ बोल रहे हैं और हमारे ऊपर 5 लाख जुर्माना और इन सबको झूठा कहा गया है और हमें जेल में डाला जाएगा। उद्धव बाबा, अब आज ये आदिवासी दिल्ली आए हैं और ये देश से पूछेंगे कि आखिर आपने आदिवासियों के लिए क्या रास्ता छोड़ा है। आप आदिवासियों के गांव जला रहे हैं, उनकी बेटियों से सुरक्षा बल बलात्कार कर रहे हैं, उनके आप बच्चों को काट दे रहे हैं, उनके बुजुर्गों को काट दे रहे हैं, और वो अगर सुप्रीम कोर्ट आते हैं तो आप इंसाफ नहीं देते और इंसाफ मांगने के जुर्म में आप जुर्माना लगाते हैं और जेल में डाल देते हैं। आखिर हमने आदिवासियों के लिए क्या रास्ता छोड़ा है? वो कहां जाएं, वो कहां इंसाफ मांगे? ये सुप्रीम कोर्ट इस देश की जनता के लिए बना है, ये भ्रष्ट और लालची जजों के लिए नहीं बना है।
भाई साहब नीचे से।
आखिर ये आदिवासी कहां जाएं? ये आए हैं, ये देश की जनता से सवाल पूछेंगे कि आजादी के 75 साल का जश्न हम कैसे मनाएं। ये बच्चा पूछेगा, मुझे इंसाफ कौन देगा, मैं आजादी का 75 साल का जश्न कैसे मनाऊं? ये आदिवासी रिव्यू पिटीशन फाइल करेंगे। आज वो रिव्यू पिटीशन यहां पर आई हुई है, अभी वो साइन करेंगे उसको, और सुप्रीम कोर्ट में पुनर्विचार याचिका दाखिल होगी कि सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले पर फिर से विचार करे। इसके बाद ये लोग राष्ट्रपति से मिलेंगे और राष्ट्रपति से कहेंगे कि आप पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं, आप हमें इंसाफ दीजिए। देखते हैं इनकी इंसाफ की ये गुहार कितनी दूर तक, कितने कानों तक पहुंचती है और इन्हें इंसाफ मिलता है या नहीं। ये समझ लीजिए कि जिस देश का आधार इंसाफ नहीं होता वो देश एक यातना गृह में बदल जाता है। हम कोशिश करेंगे कि ये देश इन यातना गृह में ना बदले, या इंसाफ मौजूद रहे, बरकरार रहे, उसकी आखिरी सांस तक कोशिश करते रहेंगे। हमें मालूम है हमें जेल में डाल दिया जाएगा, लेकिन हम खुशी खुशी गीत गाते हुए जेल जाएंगे, और लेकिन हम नाइंसाफी सहन नहीं करेंगे। हमने फैसला किया है, हम 5 लाख जुर्माना नहीं देंगे, जेल जाएंगे। तो हालांकि लोगों ने कहा कि वो सब चंदा करके 5 लाख भर देंगे, हमने कहा कि 5 लाख जुर्माना भरने का मतलब है कि हम ये कबूल कर रहे हैं कि हमने गलती की है, लेकिन हम मानते हैं कि इंसाफ मांगना कोई गलती नहीं है, हमने कोई झूठ नहीं बोला है, इसलिए हम जुर्माना नहीं देंगे, हम जेल जाएंगे। तो हम आज यहाँ आपके बीच आए हैं और ये साथी अभी हम चाहेंगे कि पिटीशन फाइल करें, सॉरी साइन करें आपके सामने। मीडिया यहाँ मौजूद है, इन्हें बता दिया गया है कि ये और ये सब अभी वहाँ सामने बोल रहे थे कि इन लोगों को पिटीशन यहाँ फाइल करने के बाद पुलिस ने किडनैप कर लिया था। किडनैप करके बंदूक के दम पर इनसे 30,000 में फिर बयान दिलवाया कि हम नहीं पहचानते कि हमारे घर वालों को किसने मारा। और उनके उस पुलिस के दबाव, पुलिस के हिरासत में रखे गए बयान को सुप्रीम कोर्ट आधार मान के कह रहा है कि इन्होंने तो पहचाना नहीं था। अरे जब पुलिस किडनैप करके ले गई थी तो आपको ये देखना चाहिए था कि पुलिस की किडनैपिंग में लाए गए हैं यहाँ पर। आपको एसआईटी तो गठित करनी चाहिए थी, जांच तो करवानी चाहिए थी। बिना जांच किए आप कैसे कह रहे हैं कि ये झूठ बोल रहे हैं? जेल में डाल दिया है। तीस्ता सीतलवाड़ कौन है? तीस्ता सीतलवाड़ एक वकील है। अब अगर वकील के पास कोई लोग आएंगे और वो बोलेंगे कि साहब हमारे घर वालों का कत्ल हो गया है, आप हमारा केस कोर्ट में दाखिल कर दीजिए, तो वकील उनकी तरफ से कोर्ट में केस दाखिल कर देगा।
अरे माइक बाइट लेनी है, माइक ले आ यार, बाइट बाइट लेनी है गुप्ता जी की, आ जाओ यार। Mic mic mic.
अब चूंकि वो केस मोदी के खिलाफ है तो सुप्रीम कोर्ट ने वकील को जेल में डाल दिया। अरे ये क्या बात हुई? वकील अगर मुकदमा लड़ेगा तो वकील को जेल में डाल दोगे? कोई समाज सेवक, मैं आया, मेरे पास लोग आए, ये मुझे गुरुजी बोलते हैं कि गुरुजी हमारे घर वालों को मार दिया, आप कोर्ट में केस डाल दो हमारी तरफ से। हम सब लोग आए, हम दिल्ली में आए, हमने सुप्रीम कोर्ट में केस डाल दिया। हमने कहा भाई जांच कराओ किसने मारा है। तो सुप्रीम कोर्ट कह रहा है तुमने जांच की मांग क्यों करी, हम तो तुम्हारे ऊपर 5 लाख का जुर्माना लगाएंगे। ये क्या बात हुई? इंसाफ मांगना कौन सा जुर्म हो गया? इंसाफ मांगने वाले के ऊपर आप कैसे जुर्माना लगा दोगे, उसको क्यों जेल में डाल दोगे? ये कौन सा कानून है? ये तो कोई कानून नहीं है। तो हमारा कहना यह है कि सुप्रीम कोर्ट के जज अगर लालच में कि हमको रिटायरमेंट के बाद कोई पोस्ट मिल जाएगी या उद्योगपति हमको पैसा दे देंगे, पूंजीपति पैसा दे देंगे, अगर इस लालच में जज लोग फैसला देंगे और न्याय की तौहीन करेंगे तो न्यायालय को बचाने का काम तो भारत की जनता को करना पड़ेगा। ये न्यायालय जनता की प्रॉपर्टी है, ये न्यायालय हमारा है, ये सुप्रीम कोर्ट के जजों का बाप का नहीं है, ये हमारा न्यायालय है। इसको हम बचाएंगे, लड़ेंगे।
इनके गलत फैसलों के खिलाफ लड़ा जाएगा। जैसे हमने कहा कि हम तुम्हारा गलत फैसला नहीं मानेंगे, तुम हमारे ऊपर जुर्माना लगा रहे हो 5 लाख, हम 5 लाख जुर्माना नहीं देंगे। तुम हमें जेल में डाल सकते हो, डाल दो, हम नहीं डरेंगे, हम तुमसे डरते ही नहीं। तुम्हारे अख्तियार में जुल्म करना है जुल्म कर लो, लेकिन हम तुम्हारे जुल्म के सामने झुकने वाले नहीं हैं। हम तुम्हारे जुल्म से हार नहीं मानेंगे, हम जेल जाएंगे। तो हमें सुप्रीम कोर्ट की रक्षा करनी है, भ्रष्ट जजों से सुप्रीम कोर्ट को बचाना है, यही मेरा कहना है। थोड़ी बड़ा ये सोड़ी संभो हैं, इनके पांव में सीआरपीएफ ने गोली मार दी थी, इनके टखने की हड्डी का टुकड़ा उड़ गया था। बाद में इनको पुलिस ने किडनैप कर लिया और बोला कि इनको हिमांशु ने किडनैप कर लिया है और मेरा वारंट निकाल दिया था। सोड़ी संभो यहाँ मौजूद है, उन्होंने अभी बताया कि उनको किस तरह से पुलिस ने किडनैप किया। वो हिंदी नहीं बोल पाती हैं, वो फिर रिव्यू पिटीशन फाइल करने आई हैं और वो ये भी बताएंगी कि उनका पुलिस ने किडनैप किया था, क्योंकि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किया था। वो फिर से यहाँ पिटीशन साइन कर रही है, रिव्यू पिटीशन। उधर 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 ना ले उधर पेन दस्तखत की थी ना, वो पेन दस्तखत की पुत्ती मैडम, पेन दस्तखत पुत्ती की कई पार्टी थी ठीक है।
ये पिटीशन साइन कर रहे हैं HIMANSHU KUMAR और ये आदिवासी आए हुए हैं दिल्ली। जुल्म जो आदिवासियों के साथ जो सरकार जुल्म कर रही है उसके एवज में यहाँ आए हैं। तो कई सारे आदिवासी आए हुए हैं।
सुकड़ी, इसके बाद सुकड़ी आ रही है। सुकड़ी के पति बाजार से चावल लेकर लौट रहे थे, पुलिस ने उनको पकड़ा, पत्थर से उनका सिर कुचल दिया, थाने के अंदर उनकी लाश दफन कर दी, कभी लाश नहीं दी। और उनका बच्चा उस समय वो घुटने घुटने रेंगता था। जब वो बच्चा 2018 में 10 साल का हुआ, पुलिस ने इनके 10 साल के बच्चे को भी गोली से उड़ा दिया। वो भी यहाँ रिव्यू पिटीशन फाइल कर रही है।
ये आदिवासी लोग हैं, पुलिस के जुल्म के शिकार हैं, आए हुए हैं।
एक का देखा, एक का उंगलियां 3 काटी हुई हैं।
अरे यार, बक्से पे इतना वजन मत ला दो, बक्खा टूट जाएगा मेरा। आशीष भैया,
तुमने मेरा फ्रेम ले लिया तो मैं क्या करूँगा?
बक्का टूट जाएगा मेरा।
ये देखिए
इनके पति को की हत्या कर दी थी पुलिस ने, वो भी यहाँ पिटीशन साइन करेंगी।
आदिवासी महिला राष्ट्रपति भवन बिशप बन गई हैं, लेकिन आज भी आदिवासी अपने न्याय की प्रतीक्षा कर रहे हैं।
मुके ठीक है,
ये सारे वो आदिवासी आए हुए हैं। ये HIMANSHU KUMAR हैं।
चले बेनो
कई सारे आदिवासी आए हुए हैं यहाँ पे।
केबल निकालना। अरे मैम,
ये देखिए, इसकी उंगलियां काट दी हैं पुलिस।
हटो, निकल जाने दो।
बस थोड़ा सा रखना मैम।
ठीक है ठीक है। तो अभी सिंबॉलिक रूप से इन लोगों ने दस्तखत किए हैं, बाकी पिटिशनर भी साइन करेंगे और 1 या 2 दिन में पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में फिर से रिव्यू पिटीशन फाइल की जाएगी।